नमस्कार, स्वागत है आपका दो बजे की इस बुलेटिन में। मैं हूँ आपके साथ आशा झा और बड़ी खबर के साथ शुरुआत कर रहे हैं उत्तराखंड के CM. आपको बता दें त्रिवेंद्र सिंह रावत, उनसे जुड़ी बड़ी खबर सामने आ रही है, इस्तीफा दे सकते हैं और धन सिंह रावत उत्तराखंड के नए CM हो सकते हैं। स्टेट चॉपर धन सिंह को लाने के लिए रवाना हो चुका है। ये सूत्रों के हवाले से इस वक्त की बड़ी खबर आपको बता रहे हैं। उत्तराखंड के शिक्षा मंत्री हैं फिलहाल धन सिंह रावत, अगली मोहर उनके नाम पर मुख्यमंत्री के रूप में लग सकती है। जानकारी ये भी है त्रिवेंद्र सिंह रावत चार बजे राज्यपाल से मिलकर अपना इस्तीफा सौंप सकते हैं। लगातार कल बैठकों का दौर जारी रहा, इन सब के बीच बात बनती त्रिवेंद्र सिंह रावत के पक्ष में जाती नजर नहीं आई। अब जो नया नाम निकलकर सामने आ रहा है धन सिंह का नाम निकलकर सामने आ रहा है और बड़ी जानकारी ये भी स्टेट चॉपर उनको लाने के लिए निकल चुका है। उत्तराखंड के शिक्षा मंत्री हैं धन सिंह और ऐसे में उनके नाम पर मोहर लग चुकी है, औपचारिकता बाकी है, नाम सामने आना बाकी है, लेकिन सूत्र जो बता रहे हैं उसके मुताबिक धन सिंह यही नाम है अगले मुख्यमंत्री के रूप में उत्तराखंड के। जानकारी यह भी है कि चार बजे त्रिवेंद्र सिंह रावत अपने पद से इस्तीफा दे सकते हैं और तीन बजे मीडिया के सामने अपना पक्ष भी रखने के लिए प्रस्तुत हो सकते हैं। ये इस वक्त की सबसे बड़ी खबर आपको बता रहे हैं। उत्तराखंड की सियासत में भूचाल लाने वाली ये खबर, क्योंकि जाहिर तौर पर नाराजगी को संभाल नहीं पाए त्रिवेंद्र सिंह रावत और ये नाराजगी उनके लिए भारी साबित हो रही है। आला कमान के साथ बातचीत भी हुई लेकिन बात बनी नहीं। अब जो जानकारी निकलकर सामने आ रही है कि चार बजे राज्यपाल से न सिर्फ मुलाकात होगी बल्कि इसी मुलाकात में अपना इस्तीफा सौंप सकते हैं त्रिवेंद्र सिंह रावत। प्रशांत गुप्ता मेरे साथ जुड़ गए हैं न्यूज रूम से, सीधा उनका रुख करते हैं मेरे सहयोगी प्रशांत। क्या जानकारी है, आखिर क्या गया एकदम विरोध में त्रिवेंद्र सिंह रावत के, जिसके बाद धन सिंह का नाम सामने आ रहा है?
देखिए, जो हमारे पास सूत्रों से बड़ी खबर, सूत्रों के हवाले से एक बड़ी खबर है, जो शिक्षा मंत्री हैं इस समय मौजूदा त्रिवेंद्र सिंह रावत सरकार में धन सिंह रावत, वो इस प्रदेश के अगले मुख्यमंत्री हो सकते हैं, रेस में सबसे आगे हैं वो। और मैं आपको जानकारी बता दूँ कि श्रीनगर, जो कि उत्तराखंड में श्रीनगर एक जिला है, वहां पर मौजूद हैं और उनको लेने के लिए स्टेट चॉपर जो है वो जा चुका है और उनको बात उनको लेकर आया जा रहा है देहरादून में। आज शाम को चार बजे त्रिवेंद्र सिंह रावत की मुलाकात होनी है राज्यपाल के साथ में, जहां पर वो अपना इस्तीफा सौंप सकते हैं। दिल्ली में बड़ी बैठक चली थी और उसमें ये डिसीजन लिया गया।
हम्म
जो तमाम बड़े नेता हैं बीजेपी के उत्तराखंड के, वो तमाम लोग आए थे, उनको बुलाया गया था, उनके साथ में डिस्कशन भी हुआ और उसके बाद तमाम डिस्कशन के बाद ये फैसला लिया गया आला कमान के जरिए कि त्रिवेंद्र सिंह रावत उत्तराखंड में देहरादून जाकर अपना इस्तीफा सौंपेंगे। और जो मैं आपको बता दूं कि सबसे ज्यादा जो रेस में आगे चल रहा है इस समय, उनका नाम है धन सिंह रावत। ये शिक्षा मंत्री हैं मौजूदा सरकार में और इन, ये इनको लेने के लिए चौपड़ जा चुका है और ये देहरादून के लिए रवाना होंगे। और उसके बाद देहरादून में एक बैठक बुलाई जाएगी, पर्यवेक्षक की बैठक बुलाई जाएगी, जहां पर ये इस नाम का इस, इस, इस नाम को सामने प्रस्ताव के तौर पर रखा जाएगा और उसके बाद नए मुख्यमंत्री पद की शपथ ले सकते हैं धन सिंह रावत।
क्या गया पक्ष में? आखिर ये धन सिंह का नाम कैसे सामने आया प्रशांत?
देखिए, धन सिंह रावत का नाम ये तय किया गया है। तमाम जो लोग हैं, पर्यवेक्षक थे, जो प्रभारी हैं उत्तराखंड के और जो तमाम बड़े नेता हैं, उन सब के साथ में बातचीत करके इस नाम को रखा गया है। हालांकि कई और नाम थे जो इस रेस में शामिल थे, उसमें जो राष्ट्रीय प्रवक्ता हैं बलूनी, वो भी उसमें मौजूद थे। इसके अलावा सतपाल महाराज का भी नाम चल रहा था, लेकिन जो अभी हमारे पास सूत्रों से सूत्रों के हवाले से बड़ी खबर आ रही है वो ये है कि धन सिंह रावत इस रेस में अभी सबसे आगे हैं।
हम्म अब विधायक दल की बैठक को लेकर के प्रशांत क्या इंफॉर्मेशन है, कब हो सकती है? क्योंकि इसी बैठक में मोहर लगेगी, ये तो तय है।
बिल्कुल, एकदम विधायक दल की बैठक बुलाई जाएगी, वहां पे दिल्ली से पर्यवेक्षक भेजे जाएंगे, पर्यवेक्षक के, के सामने नाम का प्रस्ताव रखा जाएगा और उसके बाद एक नए नाम की घोषणा होगी। जो एक जो एक बीजेपी का जो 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 विधि है वो चुनाव करने के नेता की, वो यही है और इसमें जल्द ही फैसला लिया जाएगा और बहुत जल्द ही मुझे लगता है कि उत्तराखंड को एक नया मुख्यमंत्री मिलेगा।
त्रिवेंद्र सिंह रावत इंफॉर्मेशन प्रशांत, ये भी तीन बजे मीडिया के सामने, मीडिया के समक्ष हाजिर हो सकते हैं और अपना पक्ष रख सकते हैं। इस बाबत क्या इंफॉर्मेशन है, अपनी तरफ से स्पष्टीकरण दिया जाएगा?
जी बिल्कुल, देखिए जो भी घटनाक्रम है उसको लेकर त्रिवेंद्र सिंह रावत मीडिया के सामने जरूर मुखातिब हो सकते हैं। उसके बाद वो अपना पक्ष भी रखेंगे और वो बताएंगे कि किस तरह से उन्होंने काम किया और वो अब उनकी अगली आगे की क्या योजना है, क्या वो इस्तीफा देने जा रहे हैं या नहीं जा रहे हैं। जो अटकलों का बाजार है उसको लेकर वो अपनी अपनी तरफ से एक तरीके से कहा जाए कि स्पष्टीकरण देंगे और वो तमाम चीज़ों को अपने सामने रखेंगे कि आला कमान ने क्या फैसला लिया है, आगे की स्थिति क्या हो सकती है, उन तमाम चीज़ों के ऊपर सवाल जरूर होंगे और त्रिवेंद्र सिंह रावत अपनी जो स्थिति है उसको स्पष्ट करना जरूर चाहेंगे।
जी।